बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बने चिकन एंड वेजिटेबल कटलेट्स। तो जितना बहुत ही मज़ेदार सी कटलेट्स की रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। रेसिपी आप लोगों ने पूरी वॉच करनी है, कोई भी स्टेप इसका मिस नहीं करना है। इसके अंदर चीज़ की फिलिंग करेंगे, ये बहुत मज़ेदार बन के तैयार होते हैं। तो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने पाँच मीडियम साइज़ के आलू ले लिए थे, इनको अच्छी तरह सादे पानी में बॉयल कर लिया, छिलका उतार लिया। अब इनको अच्छे से सारे आलूओं को मैश कर लेंगे। तो देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से मैं आलूओं को मैश करती जा रही हूँ। अब मैं इसके अंदर कुछ सब्जियां ऐड करूँगी। सबसे पहले डालेंगे इसमें बारीक कटी बंद गोभी एक कप, बारीक कटी शिमला मिर्च एक आधा कप, साथ ही शामिल करेंगे आधा कप बारीक कटा हरा धनिया और तीन छोटी वाली लाल मिर्चें थी मेरे पास, बारीक बारीक कट करके मैंने ये भी ऐड कर दी हैं। इसी के साथ 200 ग्राम चिकन थी मेरे पास, जिसको थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक लगा के मैंने बॉईल कर लिया था, ये भी इसी में ऐड कर देंगे। अब इसमें जाएगा डेढ़ टीस्पून के करीब चिकन पाउडर, वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा, डेढ़ टीस्पून डालेंगे इसमें गरम मसाला पिसा हुआ, वन टीस्पून जाएगी इसमें पिसी काली मिर्च, साथ ही डालेंगे वन टीस्पून नमक, वन टेबल स्पून जाएगी इसमें कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ टी स्पून डालेंगे इसमें हल्दी, वन टेबल स्पून में इसमें मोटा मोटा से कुटा हर धनिया डाल दिया है सूखा वाला। साथ इसमें शामिल कर देंगे एक लेमन का जूस जो तकरीबन डेढ़ टेबल स्पून के करीब है। ये देखिए चला गया। अब हाथ की मदद से सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। चिकन को मज़ीद तोड़ के छोटा कर लेंगे, रेशे कर लेंगे इसके और सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। तो देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से मैंने सारे मसाले को मिक्स कर लिया है। अब हाथों के ऊपर लगाएंगे तो हल्का सा ऑयल और थोड़ा सा मसाला हाथ के ऊपर फैला के रखेंगे और मोज़रेला चीज़ तकरीबन वन टेबल स्पून के इसके अंदर फिलिंग करेंगे और अच्छे से इसे बंद कर लेंगे। तो देखिए इस तरह का कटलेट्स मैं बना के सारे रख लूँगी। शेप आप अपनी पसंद से दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो ये बहुत ज़्यादा मज़े के बनते हैं, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखें कितने सारे मैंने सारे के सारे कटलेट्स इस तरह तैयार कर लिए हैं। अब मैं लूँगी एक अंडा जिसको अच्छी तरह फेंट लिया, इसमें वन पिंच काली मिर्च और वन पिंच नमक डाल के। तेल मैंने तवे के ऊपर गर्म होने के लिए रख दिया था। अब एक कटलेट से उठाएंगे, अंडे के अंदर अच्छी तरह डिप करेंगे और गर्म तेल के अंदर डाल देंगे। तो ये देखिए इस तरह सारे के सारे कटलेट्स मैं तवे के ऊपर डालती जाऊँगी। आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस की करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देखिए सारे कटलेट्स मैंने इसके ऊपर डाल दिए हैं। अब दो मिनट हो गए हैं इसको फ्राई होते हुए। एक साइड से लाइट गोल्डन सा कलर आ गया, मैं साइड चेंज कर दूंगी इनकी। अंदर पकने वाली इसकी कोई चीज़ नहीं है, बस हल्का सा ऊपर से क्रिस्पी इसे करना है और अच्छा सा कलर देना है। तो दूसरी साइड से चेक करते हैं। देखिए तीन से चार मिनट में कितने मज़ेदार से हमारे कटलेट्स तैयार हो गए हैं। तो आप लागू बना के इसे बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार से ये बन के तैयार होते हैं। तो इस तरह बनने अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं, मैं निकाल लेती हूँ प्लेट में। देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितना अच्छा इन पे कलर आया है और बहुत मज़ेदार से क्रिस्पी ये तैयार हुए हैं। ग्रीन चटनी के साथ, रायते के साथ आप इसे सर्व करें, बहुत मज़ेदार लगते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी, मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।